एक लड़की थी जिसने अरबी लिबास का कुछ लिखा हुआ था उसके ऊपर, हलवा टाइप का कुछ लिखा हुआ था तो चंद एक मौलवी हजरात गए वहाँ पर जाके कहने लगे कि भाई इसके अंदर कुरान मजीद के अल्फाज लिखे हुए हैं तो आपकी हिम्मत कैसे हुई? सबके सामने वो कह रहे हैं इसको उतारो। तो आपको क्या लगता है कि एज अ मैन क्या ये चीज़ें देखते हुए कैसा फील हुआ, ये अच्छा हुआ या नहीं हुआ?
सर मेरा बिज़नेस दुबई में भी है तकरीबन चौदह साल से।
ओके।
ठीक है मेरा अपना पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है। लेकिन बात यह है कि ये हमारी जो पाकिस्तानी है वहाँ मैंने ये जाहल है। आदमी था वो किसी गांव से सऊदीया में चला गया तो वो वाशरूम पे लिखा था बैतुल खला उसने चूमना शुरू कर दिया।
हाँ।
ये कोई बात है?
लिबास बनाया है उन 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 लोगों को शर्म आनी चाहिए ये लिबास बनाते हुए क्योंकि हमारा पाकिस्तानी मुल्क है ये और यहाँ से लिबास बनाना चाहिए नहीं।
नहीं मैडम सॉरी ये सऊदीया का जो है ना कंपनी ये वो बनाती है ये कोई बुरी बात नहीं है।
तो पहनने वाले को भी पता चलना चाहिए ना कि
हाँ पहनने वाले को थोड़ा फिर ये मुल्क हमारा ऐसा है जहाँ के लोगों को शऊर नहीं है। शऊर आएगा भी नहीं। बीस पचास में भी शऊर नहीं आएगा। सन बीस पचास में भी शऊर नहीं आएगा। हम हमसे ज़्यादा इंडिया में शऊर है।
क्यों ऐसा? अच्छा।
जी इंडिया में शऊर है।
वो इज्जत भी तो ज़्यादा होगी।
सर उनका पासपोर्ट जिधर भी किसी मुल्क में भी लेके जाओ उनकी बहुत इज्जत है। हमारा पासपोर्ट किसी तरह रखो ना किसी एयरपोर्ट के काउंटर पर तो वो ऐसे देखते हैं। हाँ तो पाकिस्तानी बाबा। सर ये कोई हाँ, हाँ, जी जी इसीलिए।
दहशतगर्द तो नहीं हो तुम इसलिए देखते
नमस्कार दोस्तों Gbh on reaction में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे पाकिस्तानी से मिलवाने जा रहा हूं जो पाकिस्तानी आपको बताएगा कि पाकिस्तान की कितनी जाहिल अवाम है और पाकिस्तान की अवाम क्यों तरक्की नहीं कर पा रही है और जाहिलों के बीच में रहकर उसे कैसा लगता है। और ऐसी ऐसी उसने बात कही है, जब पाकिस्तान के जो मौलाना हैं जो जाहिलापन दिखाते हैं, जब उसकी बातें सुनेंगे तो उसे गद्दार डिक्लेयर कर देंगे कि ये गद्दार है, इसका सर कलम कर दो। तो वीडियो काफी इंपोर्टेंट है दोस्तों, वीडियो है डेली स्वैग यूट्यूब चैनल का। चलिए दोस्तों पहले वीडियो देखते हैं और मिलते हैं वीडियो के बाद।
जी वालेकुम सलाम क्या हाल
वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम।
नाम आपका?
वसीम।
आपका नाम?
नूर कशफ।
आपका नाम?
सदफ।
आ, क्या करते हैं आप?
सर मेरा ना उधर साहिवाल में अपनी आड़त है।
अच्छा आप लोग साहिवाल से आए हुए हैं।
जी जी।
आप सबसे पहले तो वेलकम टू लाहौर। आ, तो बात करने का यहाँ पर पर्पस है कि अभी आपने को ना हमारे लाहौर के अंदर एक वाक़या देखा होगा, इशरा के अंदर एक लड़की थी जिसने अरबी लिबास का कुछ लिखा हुआ था उसके ऊपर, हलवा टाइप का कुछ लिखा हुआ था, तो चंद एक मौलवी हजरात गए वहाँ पर जाके कहने लगे कि भाई इसके अंदर कुरान मजीद के अल्फाज लिखे हुए हैं, तो आपकी हिम्मत कैसे हुई? सबके सामने वो कह रहे हैं इसको उतारो। तो आपको क्या लगता है कि एज अ मैन क्या ये चीज़ें देखते हुए कैसा फील हुआ, ये अच्छा हुआ या नहीं हुआ?
सर मेरा बिज़नेस दुबई में भी है तकरीबन चौदह साल से।
ओके।
ठीक है मेरा अपना पाकिस्तानी रेस्टोरेंट है। लेकिन बात यह है कि ये हमारी जो पाकिस्तानी है वहाँ मैंने ये जाहल है।
अच्छा।
वो क्यों भला?
क्यों?
कि वो एक आदमी था वो किसी गांव से सऊदीया में चला गया तो वो वाशरूम पे लिखा था बैतुल खला उसने चूमना शुरू कर दिया।
हाँ।
ये कोई बात है? उसने चूमना शुरू कर दिया। वो एक बंदे ने पूछा कि भाई इसको क्यों चूम रहे हो? उसने कहा अरबी लिखी कुरान का लफ्ज़ है। ठीक है लेकिन ये बुरी बात है ना कि वो कुरान का लफ्ज़ नहीं उसने बताया भाई ये तो बैतुल खला है। अरबी ज़बान हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलते थे ठीक है।
उसका ये मतलब नहीं कि वो कह रहे हैं कि इधर जाओ, अरबी में लिखा हुआ है तो हम लोग उसको चूमना शुरू कर दें।
हाँ सही बात सही बात है।
थैंक यू सर.
मैम आपसे पूछना चाहूँगा एज अ लेडी एक लड़की होते हुए जब आपने देखा कि एक बाज़ार के अंदर एक लड़की के साथ ये सब कुछ किया जा रहा है जिसने कोई बेहुरमती नहीं की, उसकी गलती ना होने की वजह से भी उसने देखे ना उसको पुलिस वाले ने किस तरह से प्रोटेक्ट करके कवर करके लेके गई और उसने माफ़ी भी मांगी। ऐसा औरत होते हुए कैसा महसूस करते हैं कि यहाँ पर चलते फिरते हुए क्या आपको डर लगता है कभी इस तरह की बातों पे?
जी, बहुत ज़्यादा डर लगता है और वैसे ऐसा करना नहीं चाहिए। जिन्होंने ये लिबास बनाया है उन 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 लोगों को शर्म आनी चाहिए ये लिबास बनाते हुए क्योंकि हमारा पाकिस्तानी मुल्क है ये और यहाँ से लिबास बनाना चाहिए ही नहीं।
नहीं मैडम सॉरी, ये सऊदीया का जो है ना कंपनी, ये वो बनाती है, ये कोई बुरी बात नहीं है।
तो पहनने वाले को भी पता चलना चाहिए ना कि।
हाँ पहनने वाले को थोड़ा कुछ ये मुल्क हमारा ऐसा है जहाँ के लोगों को शऊर नहीं है, शऊर आएगा भी नहीं, बीस पचास में भी शऊर नहीं आएगा, सन बीस पचास में भी शऊर नहीं आएगा।
क्यों ऐसे क्यों? हम पीछे क्यों जाते जा रहे हैं? थोड़ा आगे आ जाए ना।
आ, सर हम पीछे देखें ना कि हमारे जो बच्चे स्कूल जाते हैं या ये आपने वाक़यात तो काफ़ी सुने हैं कि बच्चे स्कूल जाते हैं, स्कूल से उठाए जाते हैं, उनको उनके साथ रेप हो जाता है, ठीक है।
अल्लाह माफ़
हमारा मुल्क ही सेफ नहीं है, इधर तलीम की कमी है सर।
हाँ एजुकेशनल बहुत ज़्यादा लिटरेसी
हमारे बच्चे, ये इंडिया है ना, मैं उधर दुबई में मेरे साथ काफ़ी दोस्त इंडिया के हैं, वो इतना सा बच्चा अपना अपनी प्रॉपर्टी बेच के उनको पढ़ा लेते हैं, ठीक है।
हाँ
उनमें इंडिया हम हमसे ज़्यादा इंडिया में शऊर है जी, इंडिया में शऊर है
अच्छा। वो इज़्ज़त भी तो ज़्यादा होगी।
सर। उनका पासपोर्ट जिधर भी किसी मुल्क में भी लेके जाओ उनकी बहुत इज्जत है। हमारा पासपोर्ट किसी तरह रखो ना किसी एयरपोर्ट के काउंटर पर तो वो ऐसे देखते हैं, हाँ तो पाकिस्तानी बाबा सर ये कोई आ, आ, जी जी इसीलिए थैंक यू सर.
दहशतगर्द तो नहीं हो तुम इसीलिए देखते आप क्या कहना चाहेंगी? आप कुछ कहना चाह रही हैं?
जी फर्स्ट ऑफ ऑल ये कि अल्लाह ताला ने औरत को बहुत इज़्ज़त बख्शी है तो इनको मिसबिहेव नहीं करना चाहिए था बेशक।
बहुत इज़्ज़त बख्शी बिल्कुल। औरत के साथ मिसबिहेव नहीं करना चाहिए था। जिस तरह लोगों ने किया उसकी बात कर रही हैं।
और जी।
अच्छा कैसे देखते हैं सर आप आइएगा थोड़ा सा इस इस तरफ आइएगा कि यहाँ पर हमारे लेडीज़ घर से बाहर निकलते हुए भी इस तरह की जब उसको उस लड़की के साथ ये होते हुए देखा तो बहुत सारी औरतें डर गई होंगी दिल में कि यार ये इनके साथ हो सकता तो हमारे साथ भी हो सकता था।
डर गई डर गई।
तो क्या उन लोगों को जिन लोगों ने ये काम किया उनको क्या कोई कानूनी सजा भी देनी चाहिए थी या नहीं देनी चाहिए थी? क्या ख्याल आता है?
आपके ख्याल में इधर सज़ा होगी उनको?
क्यों नहीं क्यों नहीं होगी? अदालतें तो हैं, पुलिस स्टेशन तो है हमारे।
चले आप कहते तो हम मान लेते कि होगी सज़ा तो ठीक है, मैं कहता हूँ नहीं होगी सर।
तो आप क्या मानते नहीं होगी? क्यों ऐसा क्यों?
देखो ना, एक आप तो इधर लाहौर में रहते हैं, आप लोग आप लोगों को नहीं पता, ये जो छोटी सिटियाँ गांव है ना, इनमें गरीब बंदे को इंसाफ नहीं मिलता।
नहीं वन मिनट अगर उन्होंने देखा था ठीक है उन्होंने फिर क्यों नहीं उन्हें बताया अदालत में क्यों नहीं लेकर गए? ये भी तो बात है ना।
तो ये ना जैसे कि वो गांव में कोई वडेरा होता है, उसका वो एक मजदूर बंदा काम करने वाला, उसको वो खींच लेता है, बदतमीजी करता है, ज़्यादती करता है, तो ऐसा तो चलता रहता है। पाकिस्तान है भाई।
सर यहाँ पर हम कहते हैं कि इंडिया में मुसलमानों के साथ बड़ा जुल्म होता है, वहाँ पर तो ये होता है कि वो कहते हैं कि मुसलमानों को नमाज पढ़ने नहीं देते, लेकिन झूठ बोलते हैं।
सर सर कुछ भी नहीं होता। मैं चौदह साल से मुकीम हूँ सॉरी दुबई में, ठीक है।
अच्छा।
काफ़ी दोस्त, रेस्टोरेंट का काम ही हर बंदे, पूरी नेशनैलिटी दो सौ छः मुल्क है हमारे, ठीक है।
हाँ जाना, हाँ बिल्कुल सही बात।
हर बंदे ने आना है रेस्टोरेंट पे, हर रंग के आदमी ने आना है, तो बातें तो हम सुनते रहते हैं ना भैया।
क्या वो बातें करते हैं, थोड़ा ऑडियंस को बताएंगे, हमारे पाकिस्तानी लोगों को बताएंगे कि क्या वो बातें करते हैं इंडिया के मुसलमानों के, इंडिया के लोगों के बारे में।
सर इंडिया के लोगों के बारे में वो ये कहते हैं कि ये अच्छे लोग हैं, ये किसी को तंग नहीं करते, और उनके मुल्क में भी ये जो कहते हैं ना कि मुसलमानों के साथ ये हो रहा है वो हो रहा है, भाई मैंने तो नहीं देखा।
आपने सुना भी नहीं है कभी?
नहीं, मैंने उधर नहीं सुना, इंडियन के मुंह से मैंने नहीं कभी सुना, मुस्लिम इंडियन से।
अच्छा, तो जो हमारी मीडिया बताती है कि तबाही होगी उधर, तो कश्मीर में ये हो गया, कर्फ्यू लग गया, तो
जी। होगी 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 होगी, मुझे तो नहीं पता, मुझे नहीं पता।
आपको नहीं पता? नहीं, जहां पर आग लगती धुआं भी निकलता, अगर वहां पर वाकई में ही होता तो क्या वहां के मुकामी लोग ना बताते कि हमारे मुल्क में ये होता?
जी जी सॉरी सर, मुझे नहीं पता और ना ही मैंने सुना है। आप लोग तो इधर लाहौर में रहते हो, आप लोग तो बैरून मुल्क गए ही नहीं, इंडियन लोगों से मिले ही नहीं। मैं तो मिला हुआ हूँ ना, आप तो नहीं मिले।
हाँ सही बात, नहीं मिला,
आपको तो मैं जो झूठ बोल दूँ सच बोल दूँ, आपने कहना ठीक है, मान लेना।
मान लेना।
Thank you sir, okay.
एक मिनट, एक मिनट, मजीद मजीद इस बारे में अभी कंप्लीट नहीं हुआ, हम मजीद बात करेंगे।
जी जी जी
सर जिस तरह से हम देखते हैं हमारे रिलेशन ख़राब होते जा रहे हैं इंडिया के साथ, आप देखते हैं कि अगर फॉर एग्जांपल के जो औरत के साथ ये वीडियो चली, वीडियो चली ये पूरी दुनिया में चलेगी, मैंने मेरी बात आधी रह गई थी, वो कंप्लीट नहीं हो पाई कि हम कहते हैं कि इंडिया में मुसलमानों के साथ जुल्म होता है, यहाँ पर तो हम अपने मुसलमान भाइयों के साथ क्या कर रहे हैं, बहनों बहन के साथ क्या कर रहे हैं कि ऑन the सड़क रोड पर किसी को अरबी का अलिफ का नहीं पता, वो कह रहा है कि अरबी लिखी हुई है, इसके ऊपर कुरान मजीद का हरूफ लिखे हुए हैं, तो दुनिया तो हमें एक्सट्रीमिस्ट कहेगी।
जी सर असल में बात पता ही क्या है कि आपने वो शायद वीडियो देखी होगी।
हाँ देखिए,
अभी तो हमारे ट्रेंड है कि एक मजदूर आदमी के पास भी वो, वो दूसरा मोबाइल है बड़े वाला, वो भी बैठा फ्री होता है, देखता है, देखता है ना।
हाँ जी हाँ,
वो बच्ची को आपने देखा होगा, वो लड़की को कि कैसे सहम गई है, सहम गई है, मैंने देखा है, मैंने वीडियो में देखा है।
सहम गई है। जी,
तो ये हमारे मुल्क में अरब रियासत में आप चले जाए ना, तो इस तरह के काफ़ी वो लिबास लोग पहन के फिर रहे हैं, घूम रहे हैं। उनको पता है, शऊर है, पढ़े लिखे लोग हैं कि अरबी का वो जो लिखा होता है ना, उनको मतलब का भी पता है, हमें मतलब का नहीं पता। हम कहते हैं ये नहीं, नहीं नहीं ये तो कुरान का लफ्ज़ है, ऐसे नहीं होता, ठीक है।
आपने अरबी सीख ली वहाँ पे?
नहीं सर, मैं अरबी मैंने ना सीखी है और ना ही मैं अरबी बोल सकता हूँ, ठीक है। लेकिन बाद में बंदा जो आता है ना, जब सामने से पता चल जाता है कि यार ये क्या कह रहा है और ये क्या कहना चाहता है, ऐसा होता है।
सही बात, हाँ बंदा थोड़ा समझ जाता
हमारा ये पाकिस्तान एक ऐसा मुआशरा है कि ये ना बंदा बंदे लोग तेज़ बहुत हैं, बहुत तेज़ है।
तेज है बहुत तेज।
लेकिन जहाँ पे तेज़ी दिखानी है वहाँ पे नहीं दिखाते, नहीं दिखाते।
नहीं दिखाते।
हाँ जी,
तो, तो क्या कहना चाहेंगे, कंडम करते हैं इस चीज़ को कि भाई कोई भी कुरान के आप देखें, इससे पहले जड़ावालिया का वाक़या हुआ, इससे पहले हमने एक सियालकोट के अंदर एक श्रीलंकन के बंदे को जला के रख दिया।
जी जी जी,
तो इसी वजह से ये वाक़यात हमारे ऊपर होते रहेंगे। क्या बाहर से गोरे आएंगे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के लिए? क्या दूसरी कंट्री से नॉन मुस्लिम आएगा हमारे मुल्क को ट्रस्ट करेगा वो?
उनका काम ही नहीं है इधर। वो क्या यहाँ क्यों करने आएंगे? वो सेफ ही नहीं है भाई, वो लोग सेफ नहीं है।
तो आप अंदाज़ा लगाएं दुबई के अंदर बाहर से सारी इन्वेस्टमेंट आई हुई है, उन्होंने कुछ भी नहीं लगाया।
सर मैं आपको बताता हूँ कि आप अमेरिका चले जाएं, कनाडा चले जाएं, किसी भी मुल्क में चले जाएं, दुबई में आपको हर मुल्क का बंदा मिलेगा।
जी मिलेगा।
दूसरी बड़ी बड़ी जो नेशनैलिटी सॉरी मुल्क है ना, उनमें आपको हर नेशनैलिटी नहीं मिलेगी, दुबई में मिलेगी।
नहीं मिलेगी, दुबई में मिलेगी। दुबई में ना मंदिर भी बना दिया, तो उनको नहीं खतरा अपने मजा, उनको कोई मसला नहीं है।
और सब कुछ बना हुआ है, हमको मसला है।
हम इतने ज़्यादा, उनसे भी ज़्यादा गहरे मुसलमान हैं।
बस सर आप देख लें, आप खुद पढ़े लिखे आदमी हैं, आप शऊर रखते हैं।
तो बात हम बातों में हमारा इस्लाम, बातों में हम मुसलमान हैं या प्रैक्टिकल भी मुसलमान हैं?
नहीं सर ये तो आप बेहतर जानते हैं, आपको पता भी है।
अगर वाकई में सवाल का दूसरा रुख, अगर वाकई में प्रैक्टिकल में हम मुसलमान होते तो आज हम डेवलप ना हो गए होते। जिस तरह जितनी जितनी बाउंड्रीज, जितनी को आज़ादी मुसलमान दूसरे मुसलमानों को, दूसरे नॉन मुस्लिम को देता, दुबई से मिसाल ले लें, हो जाते ना।
बिल्कुल हो जाए जी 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 बिल, बिल, बिल्कुल बिल्कुल हो जाते, हो जाते बिल्कुल।
तो आज हम दुनिया में कामयाब, दूसरे को धोखा दे रहे हैं। एक बात यहाँ पर, गलत मेडिसिन बनाकर इंसानों की जान लेकर हम जन्नत में जाएंगे, गोरा अच्छी दवाइयाँ बनाकर इंसानों की जान बचा के वो जहन्नुम में जाएगा।
वो जहन्नुम है
दूध में पानी मिलाकर हम लोग जन्नत में जाएंगे और जो दूध में जो हिंदू हैं वो अच्छा दूध दे के वो जहन्नुम में जाएंगे।
जी जी
ऐसा होता?
होता है
ऐसा होगा?
यार। पता नहीं आप लोगों के पास टाइम है या नहीं, मैं एक बात करना चाहता हूँ कि एक क्रिश्चियन था जिसे हम लोग ईसाई कहते हैं, ठीक है।
जी जी करें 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 जी, ऐसा ही कहते हैं। हाँ जी,
एक मुसलमान ने उस क्रिश्चियन से पैसे लेने थे, दस हज़ार लेना था, बीस लेना था, ये मुझे नहीं पता, ठीक है।
अच्छा, हाँ जी
उसने पैसे लेने थे, वो बंदा उसके पास एक दफ़ा गया, दो दफ़ा गया, वो क्रिश्चियन कहता पैसे नहीं है।
जी, पैसे नहीं
वो मेरे जैसे एक आदमी पूरा सा पड़ा हुआ जाहल टाइप का बंदा, उसके पास, सॉरी नहीं, मेरी बातें सीधी हैं और कड़क हैं, मेरे पास आया और कहता है भाई वो क्रिश्चियन मेरे पैसे नहीं दे रहा।
जी जी नहीं आप पढ़े लिखे जी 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 हाँ
मैं तो जाहिर बात है, मैंने तो ज़माना देखा है, सब मुझे पता है। मैंने कहा उसके वो गॉड फादर के पास जाओ, उसको बताओ। उसके गॉड फादर के पास गया तो उसने ना एक चिट्ठी उसके हाथ में थमा दी।
थमा दी,
उसने कहा उस खोलनी नहीं है, उसको जाके दिखानी है।
अच्छा
जब वो जाके उसने दरवाज़ा खड़काया, नॉक किया, उसने कहा फलां फलां किधर है? उसने कहा हाँ जी मैं आ गया, हुक्म। उसने कहा भाई ये कुछ चिट्ठी है, ये पढ़ो क्या है।
चिट्ठी
वो उसने पढ़ी जब तो उसने ऐसे कर ली। उसने कहा भाई रुको मैं मैं पैसे लेके अभी आता हूँ। वो पैसे लेके आ गया। उसने कहा भाई मैं पैसे नहीं लूँगा, पैसे छोड़े तुमको, मुझे ये बताओ चिट्ठी में क्या लिखा है। उसने कहा मेरे गॉडफादर ने लिखा है कि तुम कब के मुसलमान हो गए हो। ठीक है, ये मुसलमानों का दिमाग है ना, फ्रॉड करना, किसी के पैसे दबा लेने, और बड़े नहीं, दो चार हज़ार पाँच हज़ार। ये करी मैं सर एक मिनट, मेरा ये आपसे सवाल है, आपने कभी इधर क्रिश्चियन किसी को मांगते देखा है भीख?
इससे ज़्यादा हमें कोई देता भी नहीं। जी।
काफर भी नहीं मांगता, खुदा की कसम। मैं मैं मैंने चार मुल्क फिरे हैं, चार मुल्कों में मैं गया हूँ, जॉर्जिया मैं रहा हूँ, तुर्की मैं रहा हूँ, दुबई में मैं, सऊदीया में, ठीक है। मैंने काफर को मांगते नहीं देखा। तो इधर तुम लोगों ने तुम खुद ही बता रहे हो कि क्रिश्चियन को मांगते नहीं देखा। तो फिर सारा मसला जो मुसलमानों में है ना, अब मुझे इजाज़त दें।
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया।
Thank you sir, मेहरबानी।
Thank you so much, thank you so much, thank you.
दोस्तों ये फर्क होता है एक जाहिल व्यक्ति में, एक पढ़े लिखे व्यक्ति में। पढ़ा लिखा व्यक्ति जानता है कि मैं दूसरों की रिस्पेक्ट कैसे कर सकता हूं। जब मैं दूसरे देश में जाता हूं तो वहां पे पाकिस्तानियों को क्या समझा जाता है, और अगर हम यहां पर बढ़िया तरीके से बढ़िया लेवल पर बात करेंगे, लोगों से प्यार से बात करेंगे और किसी के साथ में धोखाधड़ी नहीं करेंगे, अपना बिजनेस करेंगे, तो लोग हमें कितना प्यार देंगे। और दोस्तों पाकिस्तान के लोगों के लिए उसने साफ साफ कहा कि पाकिस्तान की आवाम जाहिल अवाम है। जब भी ये विदेशों में घूमने के लिए जाते हैं, ये चोरियां चकारियां करते हैं, वहां पर भीख वगैरह मांगने लग जाते हैं, तभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पाकिस्तानियों की इतनी इज्जत डाउन है कि इन्हें कोई भी एक वक्त का भी एक भरोसा भी इन पर कोई कर नहीं सकता कि यहाँ पे कोई तिनका रखा है कि किसी के भरोसे कोई छोड़ जाए। क्योंकि दोस्तों इस बंदे ने बताया कि पाकिस्तान के जो लोग हैं वो बहुत ही ज़्यादा घटिया लोग हैं, बहुत ही ज़्यादा अनपढ़ जाहिल लोग हैं और उन पर मतलब कोई भी उन्हें और नॉलेज नहीं है, कोई एजुकेशन नहीं है, उन्हें बस मदरसों से उन्हें पढ़ाया गया है। और मदरसे छापो स्कूलों में हमेशा यही पढ़ाया जाता है कि अपने मजहब को आगे रखो, और कोई भी मजहब हो, चाहे वो हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, कोई भी हो, वो सभी काफिर हैं। क्योंकि दोस्तों ये मजहब जो होते हैं, ये मौलाना हसरीत जो होते हैं, वो हमेशा अपने जो मजहब को प्रमोट करते रहते हैं। कभी दोस्तों इंसानियत के बारे में नहीं पढ़ाया जाता। अभी कुछ दिनों पहले ही एक वाकया सामने आया था जिसमें एक दुबई की लड़की पाकिस्तान घूमने के लिए आई हुई थी। उसकी ड्रेस पे कुछ अरबी शब्द लिखे हुए थे। जाहिलों ने उसे कपड़ा उतारने के लिए कहा, कपड़े फाड़ने भी लगे। वो तो भला हो पुलिस का कि पुलिस आ गई और उस लड़की के साथ में कुछ बुरा नहीं हुआ। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो काफी ज्यादा पसंद आया होगा। प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके क्या ओपिनियन है इस वीडियो के बारे में प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।